Hello friends, welcome to our channel Indian comics universe. तो आज की कॉमिक्स है NAGPASHA. तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। हा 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 हा, nagraj को बंदी बना मेरे सामने लाकर तुमने बहुत अच्छा काम किया नागतंत्रिका नागिना। अब एक तरफ हट जा और देख कि अपनी shakti से nagraj के कैसे चिथड़े उड़ाता है NAGPASHA. अपनी जगह से एक इंच भी ना हिली नगीना। रुक जा NAGPASHA, मैं nagraj को यहाँ बंदी बनाने की जगह लाश बनाकर भी ला सकती थी, लेकिन मैं nagraj की लाश देखने से पहले वह खजाना देखना और हासिल करना चाहती हूँ जो nagraj को जिंदा या मुर्दा तुम तक पहुंचाने वाले को इनाम में देने वाले थे। वह मेरा इनाम है NAGPASHA, मुझे वह मिलना ही चाहिए। इनाम? हा हा हा, इनाम तो तुम्हें मिलेगा नागतंत्रिका, लेकिन वह इनाम खजाने के रूप में नहीं, मौत के रूप में मिलेगा। ओह धोखा! हा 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 हा, तुम इससे जो कुछ भी कह लो सुंदरी, लेकिन मैं इसे व्यापार कहता हूँ, और अच्छा व्यापारी वही होता है जो हमेशा अपने फायदे की सोचे। मेरा नाम नगीना है NAGPASHA, नागतंत्रिका नगीना। तेरे जैसे कई NAGPASHA मेरे जाल में फंसकर दूसरे लोग की शेर कर चुके हैं। मैं तुझे भी उनके ही पास नरक में भेज देती हूँ। नरक में पहुंचाने वालों को तो मैं लीडर हूं नागिना, क्योंकि वहां की आबादी के ज्यादातर लोग मैंने ही वहां भेजे हैं। ओह, NAGPASHA काफी शक्तिशाली है, ऐसे तो हमारी लड़ाई काफी देर तक चलती रहेगी, पर मेरा फायदा इससे जीतने में नहीं, अगर मेरे हाथों से मर गया तो मेरा ही नुकसान होगा। मेरा फायदा तभी होगा जब मैं इसके हाथों मर जाऊं। आह! नगीना का जमीन पर फुटबॉल की तरह लुढ़कता सिर देखकर वहां पर कई दिमाग बुरी तरह से सुन हो गए। वहां पर कई मस्तिष्कों में प्रश्नों की बाढ़ उमड़ आई। ओह, एक पल तो मुझे ऐसा लगा मानो नगीना जानबूझकर मरने को तैयार हो गई। NAGPASHA का वह मामूली सवार नगीना आसानी से बचा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा क्यों किया? नगीना को तो आसानी से बच सक, बचा सकता था, पर उसने तो मुझे दरवाजे पर दखल अंदाजी करने को सख्त मना किया था, चाहे कुछ भी हो जाए। पर वह कुछ भी, नगीना की मौत हो गई, यह मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। हा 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 हा, अब तेरी बारी है nagraj, तेरी, NAGPASHA के दुश्मन नंबर एक की। तेरे मरने के बाद मेरे उद्देश्य की राह से सबसे बड़ा कांटा साफ हो जाएगा, इसलिए मर nagraj मर। अभी तो सिर्फ मेरे हाथों से पीछे बने NAGPASHA, अगर मेरा पूरा शरीर इन तंत्रिक मंदिरों से जकड़ा होता तो मैं तेरे वार तुझसे छूने में नाकामयाब रहते NAGPASHA. ओ NAGPASHA बगैर सोचे समझे वार कर रहा है, ये पागल हो गया है, हमें भी मार डालेगा, भागो यहां से।
बहते पानी की रेले की तरह माफिया बॉसों और अपराधियों की भीड़ हॉल से बाहर भागी। NAGPASHA ने उनकी तरफ़ देखा तक नहीं, उन मच्छरों की अब उसे कोई ज़रूरत भी नहीं थी। उसका शिकार बाँध में आ चुका था। अब सिर्फ़ उसका शिकार करना बाकी था। ओह, नहीं। क्या हुआ गुरुदेव? आप चौक के क्यों? और और आपके यंत्रों में यह ध्वनि कैसे हो रही है? बेहद तेज़ी से बोला वह। तुम्हारे प्रश्नों का जवाब तुम्हें जल्द ही मिल जाएगा कैंटुकी। फिर लेकिन फ़िलहाल तुम सीधे ही NAGPASHA के पास जाओ और उसे nagraj को खत्म करने से रोको, वरना अनर्थ हो जाएगा। जाओ। अच्छा गुरुजी। कैंटुकी तेज़ी से विचित्र कक्ष से बाहर निकल गया और वहाँ अकेले रह गया गुरुदेव। अचंभे से भरा यंत्रों से खिलवाड़ करने लगा। ओह, सभी यंत्र बताता है कि यह वही है, लेकिन आचार्य की बात यह है कि ये वही आदमी कैसे हो सकता है? इन सब हादसों के दौरान किसी का भी ध्यान नगीना के शरीर पर नहीं गया था, जो धीरे धीरे ही अपने आप धूल में परिवर्तित परिवर्तित होती जा रही थी। यह दृश्य न NAGPASHA देख रहा था और ना ही nagraj और तीव्र विस्फुकार। बस nagraj, बहुत हुआ। अगला क्षण अब तेरे जीवन का अंतिम क्षण होगा। दूसरे ही क्षण NAGPASHA की शक्तियों का वह गोला तोप के गोले की भांति nagraj के सीने से टकराया। इसी के साथ ही बुरी तरह टकारता हुआ nagraj अपने मुँह से खून उगलता नीचे आ गिरा। ज़मीन पर गिरकर वह कुछ पल जलबिन मछली की भांति झटपटाया और फिर शांत हो गया nagraj, सदा के लिए शांत हो गया। हा हा हा, मर गया nagraj. मैंने NAGPASHA को, NAGPASHA ने मार डाला उसे। तभी NAGPASHA जी, आपको गुरुदेव ने आपके अपनी प्रयोगशाला में बुलाया है, जल्दी। कैंटुकी बिना कोई क्षण गंवाए कैंटुकी के साथ चल पड़ा NAGPASHA. गुरुदेव को अचानक मुझसे क्या काम पड़ गया जो मुझे यूँ ही तुरंत बुलवा लिया? उस प्राचीन प्रयोगशाला में NAGPASHA के प्रवेश करते ही वह दौड़ा दौड़ा उनके पास पहुँचा। NAGPASHA, तुम अभी nagraj नामक जिस व्यक्ति से लड़ रहे थे, कहाँ है वो? वो सही सलामत है ना? नहीं, मैंने तो उसे मार डाला, लेकिन आप ये क्यों? NAGPASHA का मुँह से इतना ही निकलना था कि अपना माथा पीट लिया उसने। अनर्थ, ये तुमने क्या कर डाला? अनर्थ कर डाला NAGPASHA, एकदम अनर्थ कर डाला तुमने। क्या? क्योंकि खजाना पाने के लिए तुम्हें जिस व्यक्ति की खोज है, जिसे तुम मेरे यंत्रों के कारण मंदिर के सपने दिखा रहे हो, वह कोई और नहीं, nagraj ही है। NAGPASHA यूँ उछला मानो उसके कानों से कुछ ज़बरदस्त विस्फोट हुआ हो। ये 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 आप क्या कह रहे हो गुरुदेव? ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा ही है NAGPASHA, अपने चारों तरफ़ देखो, ये यंत्रों का जाल और ये उनसे निकलती ध्वनि इस बात का प्रमाण है। तुम तो जानते ही हो कि जिस व्यक्ति की तुमको तलाश है उसके जन्म का समय और लग्न मुझे मालूम है।
और एक खास समय में पैदा हुए व्यक्ति अपने शरीर से एक खास तरह की तरंग निकालते हैं और ये मेरे सारे यंत्र उसी लग्न और समय में पैदा हुए व्यक्ति की तरंगों को ग्रहण करने के लिए बने हुए हैं और ये उन तरंगों को ग्रहण करते ही ध्वनि करने लगते हैं। उफ, नहीं, लेकिन nagraj वह व्यक्ति कैसे हो सकता है जिसे मैंने सपने में देखा, दिखा रहा था? nagraj तो युवा है, जबकि उस व्यक्ति की उम्र इस समय कम से कम पिछहत्तर साल होनी चाहिए। nagraj की उम्र के विषय में मैं कुछ नहीं कह सकता NAGPASHA, लेकिन यह सत्य है कि मेरे यंत्र धोखा नहीं खा सकते। शत प्रतिशत nagraj ही वह व्यक्ति है जिसकी तुम्हें तलाश थी। है नहीं गुरुदेव, अब था बोलिए, क्योंकि NAGPASHA महोदय nagraj को समाप्त कर चुके हैं, मार चुके हैं उसे। अचानक ना जाने NAGPASHA को क्या हुआ। वह तेजी से बाहर की तरफ भागा, खड़ा हुआ। nagraj मेरी वर्षों की खोज, मेरा अरमान है, मैं मर नहीं सकता, मैं उसे किसी इतनी आसानी से नहीं मरने दूंगा। कुछ क्षण बाद ही nagraj के शरीर को बुरी तरह से झकोर डाला NAGPASHA. उठ nagraj उठ, तू नहीं मर सकता, तू नहीं मर सकता nagraj, उठ, मैं कहता हूं उठ nagraj. काफी देर तक nagraj के शरीर को झकोरते हुए जब वो बुरी तरह से हाँफ गया NAGPASHA तो हार मानकर बैठ गया वह। उफ, सब कुछ अपने हाथों से खत्म कर दिया मैंने। कितनी मेहनत करके मैंने अपने इच्छित व्यक्ति को अपने सपने दिखाकर यहाँ लाने का प्रबंध किया था और कितनी बड़ी योजना बनाकर मैंने nagraj को विलन, विलनों से इसलिए मरवाने का इंतजाम किया था कि nagraj ही कहीं मेरे उद्देश्य की पूर्ति में बाधा ना बने। लेकिन मैं क्या जानता था कि, कि जिसे मरवाने का प्रयत्न करते करते मैं स्वयं उसे मार चुका हूं। मैं मेरा भतीजा, हमारे खानदानी अतुल्य खजाने तक पहुंचने वाला एकमात्र प्राणी nagraj ही है। उफ, संजोग से मैं कितनी बड़ी बाजी हार चुका हूं। काश nagraj का मौत देने की गलती करने से पहले मैंने थोड़ा सोच समझ लिया होता। बिना सोचे विचारे काम करने वाले बाद में ठीक तुम्हारी तरह पछताते हैं NAGPASHA. nagraj, तुम, तुम, तुम जिंदा हो nagraj? और तुम्हारे तांत्रिक बंधन अपने आप कैसे खुल गए? नगीना मेरे साथ थी NAGPASHA, तुम्हारे साथ नहीं, क्योंकि उसे तुम्हारे द्वारा किए गए धोखे का आभास हो गया था, इसलिए उसने मुझे यहाँ पर लाने के लिए इस छद्म तांत्रिक बंधनों का इस्तेमाल किया था, ताकि वक्त आने पर मैं आराम से इनसे निकल सकूं। ओह, मेरे ही साथ चल चली नगीना ने। बिल्कुल। और बाकी रही मेरे मरने की बात, तो सब कुछ जानने के लिए मैंने अपने मुंह में मुंह में पहले से ही रखा लाल रंग खून की तरह उगलकर और प्राणायाम करके अपनी सांसें रोककर मरने का नाटक किया था। अब चूंकि मैं तुम्हारी जुबानी सारी बातें जान चुका हूं, अब मेरे मरे रहने का क्या फायदा। अब सीधी तरह बताओ कि उस खजाने का क्या चक्कर है जिसके लिए तुमने मुझे सपने दिखा रहे थे।
बताऊँगा, सब बताऊँगा। पहले मुझे अपने भतीजे के ज़िंदा रहने की खुशी तो मना लेने दो। लिपट गया nagraj NAGPASHA से। वाह, अच्छे चाचा हो। तुम पहले जान से मारते हो और फिर खुश होकर लिपटते हो। अरे मेरे बच्चे, पहले मैं अपने भतीजे को थोड़े न मार रहा था। मैं तो उस nagraj को मारना चाहता था जो उस खजाने को पाने में बहुत बड़ी अड़चन बन सकता था, जो तुम्हारा, सिर्फ़ तुम्हारा है। अब चूँकि तुम आ गए हो, इसलिए अपना खजाना संभालो और अपने चचा को मुक्ति दो। तुम्हारे खजाने की रक्षा के चक्कर में मैं वर्षों से यहाँ से बाहर नहीं निकला हूँ। NAGPASHA की तरफ़ से अभी ही संकित था nagraj. ए चचा, भतीजे और खजाने का क्या चक्कर है? मैं अभी तक समझा नहीं। मैं समझाता हूँ, तुझे मेरे बच्चे सुन। आज तुम जिन खंडरों को देख रहे हो ना, यहाँ कई सौ वर्ष पहले शानदार सर्प महल हुआ करता था, जब तुम्हारे पिता और मेरे बड़े भाई तक्षक राज राज किया करते थे। नागों का बहुत बड़ा पुजारी था हमारा सारा परिवार, और सबसे बड़ी पुजारिन थी राजा तक्षक राज की पत्नी ललिता। कुल देवता कालजयी के प्रताप से उन्हीं की कोख से तुमने जन्म लिया था। भैया के पास हज़ारों लाखों बहुमूल्य सर्पमणियाँ और अन्य कीमती वस्तुओं का बहुत बड़ा खजाना था, जिसके बल पर सारा राजकाज बहुत ही अच्छे ढंग से चला चल रहा था। उसी खजाने के लिए एक दिन किसी अज्ञात शत्रु ने हमारे राज्य पर हमला कर दिया। हमला! बड़े भैया उस शत्रु से राज्य की रक्षा करने को जुट गए और मैं अपने परिवार के कुल दीपक यानी तुम्हारी रक्षा के लिए बड़े भैया की आज्ञा लेकर तुम्हें लेकर वहाँ से भाग खड़ा हुआ। लेकिन शस्त्रों ने मेरा पीछा नहीं छोड़ा। उन्होंने मुझे घेर कर मुझे और तुम्हें मारने का प्रयत्न किया। उनसे जान बचाने के लिए मैं ऊँची पहाड़ी से नीचे नदी में कूद गया। घायल होने के वजह से मैं नदी में गिरते ही बेहोश हो गया और तुम मेरे हाथों से छूटकर न जाने कहाँ बह गए। मुझे जब होश आया तो मैंने तुम्हें बहुत ढूंढा, लेकिन तुम मुझे नहीं मिले। हार कर मैं वापस लौट गया। तब राजधानी पहुंचकर मुझे पता चला कि अज्ञात शत्रु ने बड़े भैया और भाभी की हत्या कर दी। मैं भी चेहरे पर घाव लगाने से इतना बदसूरत हो गया था कि मुझे हमेशा के लिए नकाब पहनने पर मजबूर होना पड़ा। लेकिन इस अज्ञात शत्रु ने जिस खजाने के लिए यह सब किया था, उसे प्राप्त न कर सका, क्योंकि मरने से पहले भैया ने उस खजाने को एक ऐसे सर्प तिलिस्म में रख दिया था जो ज्योतिषों ने नक्षत्रों की सहायता से तुम्हारे नाम से बांधा था। और चूँकि तिलिस्म तुम्हारे नाम से बांधा गया था, इसलिए उसे तुम्हारे अलावा कोई और नहीं तोड़ सकता था और ना ही खजाना प्राप्त कर सकता था।
अब चूँकि तुम मेरे बड़े भैया की अंतिम निशानी और खजाने के असली हकदार थे, इसलिए मैं तुम्हें ढूँढने का प्रयास करता रहा और आज सफल हो ही गया। यानी यानी अगर तुम्हारी बातें सच है तो मेरा भी एक परिवार था और वह यहाँ पर था। मैं प्रोफेसर नागमणि का आविष्कार नहीं हूँ। मैं भी और मानवों की तरह ही पैदा हुआ था और बड़ा बड़ा कमाल है। मुझे तो ये सब बातें सपने सी लगती लग रही हैं। ये सपन नहीं है मेरे बच्चे, बल्कि सच है। और अगर इस बात को तू अपनी आँखों से देखना चाहता है तो बढ़ जा उस तिलिस्म रास्ते पर जो तुझे तोड़कर पहुँचा सकते हैं खजाने तक। सवास मेरे बच्चे, सवास। मुझे तुमसे यही हाँ अब तो मुझे ये करना ही होगा, क्योंकि ये सब जाने बिना मुझे चैन नहीं मिलने वाला। सवाश मेरे बच्चे, शाबाश। मुझे तुमसे यही आशा थी। आओ, मैं तुझे वहाँ ले चलता हूँ, जहाँ से शुरू होता है उस तिलिस्म में पहुँचने का रास्ता, जहाँ वह खजाना रखा हुआ है, जिसमें रखी एक बड़ी पांडुलिपि में तुम्हारे यानी तुम्हारे खानदान के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है। चल, मैं तुझे ले चलूँ वहाँ पर। ओह, अब मुझे NAGPASHA का खेल समझ में आ रहा है, पर पहले मुझे यह पता करना होगा कि nagraj ही ललिता देवी का पुत्र है या नहीं। कुछ देर बाद ही विशाल सर्प का वह मुँह ही उस तिलिस्म में प्रवेश करने का रास्ता है जिसमें खजाना रखा हुआ है। हमें इसमें प्रवेश करके बेहद सावधानी से आगे बढ़ना होगा, और चूँकि तुम आगे रहोगे भतीजे, इसलिए तुम्हें तुम्हें तो और भी अतिरिक्त सावधान रहना होगा। ठीक है चाचा, आइए अंदर चलें। nagraj के पीछे पीछे ही NAGPASHA ने भी उस विशाल सर्प में मुँह में प्रवेश किया। उफ, कितना भयानक स्थान। कोई कमजोर दिल वाला तो यहाँ आकर हार्ट अटैक हो जाए। धड़क तो मेरा दिल भी रहा है, पता नहीं किस मुसीबत से सामना करना पड़े। जल्द ही लो आ गई नई तिलिस्म की मुसीबत नंबर एक, जिसमें आगे बढ़ने के लिए इस बड़े तालाब को पार करना होगा। मैं इस तालाब के सारे पदार्थ को खूब पहचानता हूँ। nagraj, ये पानी से नहीं, विष से भरा हुआ है, बेहद घातक विष। ओह, इसको तैर कर पार करने का सीधा सा मतलब मौत को दावत देना है, लेकिन इसे पार करने का कोई ना कोई तरीका तो होगा ही। तभी गूंज उठी एक वह आवाज, तुमने ठीक सोचा घातक, विश्व के इस तालाब को सुरक्षित पार करने का तरीका मेरे पास है। तुम मेरे मुँह में बैठ जाओ, मैं तुम्हें उस पार उतार दूँगा। ओह, सामने मौजूद पत्थर में बने उस नाग के मुँह से गूंज रही है आवाज। तभी दूसरा श्रब भी बोल उठा, नहीं नहीं, उसके मुँह में मत बैठना, वह तुम्हें विष के कुंड में डुबो देगा। मेरे मुँह में बैठो, मैं तुम्हें पार ले जाऊँगा। नहीं, उसके मुँह में नहीं, मेरे मुँह में। नहीं, मेरे मुँह में। नहीं, मेरे मुँह में। मैं एकदम सुरक्षित हूँ, मेरे मुँह में आओ।
ओह, ये तो सभी हमें अपने मुँह में बिठाकर विश्व का कुंड पार करवाने की कह रहे हैं। हाँ, सुन तो मैं भी रहा हूँ, मगर मेरे ख्याल से सब में से सिर्फ़ एक ही हमें पार उतार सकता है, बाकी सब हमें बीच में ही डुबो देंगे। मतलब मतलब यह कि तिलिस्म बनाने वाले ने काफ़ी सोच विचार करके यह स्थिति पैदा की है, ताकि इन सर्पों की बातों में आने वाला विष कुंड में ही डूब मरे। तो फिर कैसे पता लगाए कि इन सर्पों में से सर्प, वो सर्प कौन सा है जो हमें सुरक्षित विष कुंड के उस पार ले जाएगा? ये सोचना तो मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं। दिमाग का इस्तेमाल करके इस मुश्किल का हल निकाल ही जाएगा। फिर जो दिमाग इस्तेमाल किया nagraj ने और हल ढूंढ ही लिया। उस चितकबरे सांप के मुँह में आओ चचा, वही हमें इस विष के कुंड से पार ले जाएगा। लेकिन उससे पहले ही nagraj उसे चितकबरे सांप में प्रवेश कर गया। इसी के साथ ही एक तेज गड़गड़ाहट करता हुआ पत्थर का वह सांप अपने स्थान से सरका और विष कुंड के में सरक गया। अब वो मज़े से तैरता हुआ nagraj और NAGPASHA को लेकर किनारे तक बढ़ रहा था। वाह भतीजे, तूने तो एकदम सही सर्प चुना, लेकिन कैसे? हम जिस सर्प के मुँह में बैठे हैं वह पनियाला जाति का सर्प है, और चूँकि सर्प जाति में मात्र पनियाल पनियाला सर्प ही पानी में अच्छी तरह से तैर सकता है, इसलिए यही इस कुंड में तैरकर हमें पार उतार सकता था। वारे भतीजे, जवाब नहीं तेरा, सचमुच तेरा जवाब नहीं। अब देखें तो इसी तरह आगे भी मुसीबत से बचाता हुआ खजाने तक पहुंचाता है या नहीं। एक मुसीबत से निकलने के कुछ देर बाद ही फंस गए वे दूसरी मुसीबत में। उफ, बाल बाल बचे, वरना इस नेवले की बड़ी बड़ी आँखों से निकलती किरणें हमारे पर खर्रे उड़ा देती। आगे बढ़ने के रास्ते पर यह तो बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी है। खड़ी नहीं, खड़ी नहीं, वो देखो। ओह, ये तो बिल्कुल ज़िंदा नेवले की तरह बढ़ रहा है। अभी खत्म। ओह, किरणों के इस पे कोई असर नहीं हो रहा। ओह, बेकार हुए मेरे सांप भी। अचानक अप्रत्याशित ढंग से घूमी नेवले की सारी और और घूमकर रह गया दिमाग। उस करारे वार के बाद सिर्फ़ nagraj ही खड़ा होने में सफल हो पाया। लगता है चाचा जी का दिमाग अंधेरी गलियों में भटकने चला गया। अब तो मुझे अकेले ही इस मुसीबत से छुटकारा पाने में सफल प्रयास करना होगा। एक के बाद एक कई बार कर, करने के बाद आखिरकार वह बात nagraj को समझ में आ गई।
इसे किसी बाहरी तरीके से खत्म करने की कोशिश करना बेकार है। इस तिलिस्म में इसे मारने के कोई तिलिस्म तरीका ही ढूंढना होगा, लेकिन वह तरीका होगा कौन सा? वाह, वह दीवार दीवार पर बना चित्र, रेखा चित्र ठीक वैसे ही नेवले पे किसी बाज को हमला करते दिखाया गया है। ज़रूर ये नेवला बाज के द्वारा ही खत्म होगा, लेकिन यहाँ इस तिलिस्म में, में बाज के बारे में सोचना बेवकूफ़ी होगी। तुरंत ही nagraj ने अपनी बात को खंडन किया, नहीं, इस तिलिस्म में यह चित्र बेवजह नहीं हो सकता। अब नेवला यहाँ है तो बाज भी यहीं कहीं होगा। बाज की तलाश में इधर उधर घूम गई nagraj की नज़र को। नज़र आया वह बाज। बाज के पंजे, वे चोंच, वे पंख इस बात का इशारा कर रहे हैं कि ये बाज जिक्सा प्लस के रूप में मौजूद है। बाज को ज़िंदा करना तो उस पजल को जोड़ना होगा और ये काम मुझे इस नेवले की पकड़ से बचकर करना होगा। nagraj की फुर्ती से बाज के उन टुकड़ों को जोड़ना आरंभ कर दिया, नेवले से बचते हुए। नेवले की पकड़ से ज़्यादा देर तक नहीं बच सका nagraj. आखिर में पकड़ में आ ही गया। अब पजल का वह पूरा होने में सिर्फ़ एक ही टुकड़ा बाकी रह गया है। अब मुझे अपनी सारी ताकत लगाकर इसके मुँह से छूटने का प्रयास करना होगा। ओह, पूरी शक्ति लगाने के बाद ही nagraj अपने आप को मौत की पकड़ से नहीं छुटा पाया। मैं अपने आप को छुड़ा नहीं रहा हूँ। अब मुझे झकोड़ झकोड़ कर मार डालने का फिराक में है। अब मुझे इसके हाथों से हर हाल में मारूँगा, मरूँगा ही। लेकिन मरने से पहले सर्प सैनिकों के बल पर एक कोशिश कर लेने में क्या हर्ज है। नागरस्सी के रूप में तेज़ी से पजल के उस आखिरी टुकड़े से लिपटते चले गए। मौत के मुँह से जाते nagraj के हाथों से छूटकर वे सर्प सैनिक। तुरंत ही nagraj ने नागरस्सी को एक झटका दिया, जिसका परिणाम इस तरह सामने आया। उसी स्थान पर जा जुड़ा वह टुकड़ा। इसी के साथ nagraj ने देखी तिलिस्म में एक और अनोखी घटना, जीवित हो उठा वह बाज। भयंकर ढंग से नेवले पर झपट पड़ा और ना, और nagraj के देखते ही देखते ही वह चट कर गया। अब तो ये मेरी तरफ़ बढ़ रहा है, कहीं इसका इरादा मुझे भी निगलने का तो नहीं? नहीं। nagraj के संभलने से पहले ही उस बाज ने बेहद तेज़ी तेज़ी से लपक कर उसे दबोच लिया। उफ, ये तो मुझे निगल रहा है और मैं अपनी कोशिश के बाद भी इसे नहीं निकल पा रहा हूँ। मेरा ये तिलिस्मी बाज बेसर रहा। nagraj को पूरा निगल गया वह बाज। साथ ही nagraj का किस्सा खत्म हो गया। ओह, ये मेरी तरफ़ देख रहा है, यानी अब मेरी बारी है। भय की अधिकता से बुत बन गया था, खड़ा रह गया था NAGPASHA. जबकि उस वातावरण में पहुंचकर आचार्य चकित रह गया nagraj.
कमाल है, बाज के निकलने के बाद जहाँ मुझे ये यमपुरी पहुँचना था, वहाँ मैं इस रहस्यमय स्थान पर आ गया, जहाँ चारों तरफ़ बड़ी बड़ी बीनें मौजूद हैं। लेकिन इतनी बड़ी बीनों का यहाँ होने का क्या मतलब? अभी एक पल भी नहीं बीता था कि nagraj को मिल गया उसके सवालों का जवाब। ओह, ये सब बीनें तो अद्भुत ढंग से बजने लगी। इन बीनों के निकलने वाला स्वर मुझसे मंत्र मत मुझे मंत्र मुक्त किए रहा है। मेरे पाँव थिरकने को उतावले हो रहे हैं। मेरा दिल झूम उठने को कर रहा है। उन बजती बीनों के आगे nagraj ज़्यादा देर तक अपना संयम ना रख सका और लहरा उठा वह किसी मदमस्त सांप की भांति। जैसे जैसे बीन के स्वर तेज़ी से आ रही थी, वैसे वैसे nagraj के पाँव की थिरकन बढ़ती जा रही थी। तभी मंत्रमुग्ध नाचते नाचते nagraj के कानों में बीन के साथ साथ वह आवाज़ भी पड़ी। नाचते नाचते ही nagraj आवाज़ की दिशा में घूमा तो उसके रोंगटे खड़े हो गए। ओह, ये क्या? ये बड़ा सा भारी गोला तेज़ी से लुढ़कता हुआ मेरी तरफ़ आ रहा है। मुझे इन बीन के स्वरों से अपने आप को मुक्ति दिलाकर यहाँ से भागना होगा। ओह, लेकिन मैं भागूं कहाँ से? यहाँ से तो बाहर निकलने वाले एकमात्र रास्ते पर तो मुसीबत मुँह फाड़े खड़ी है उस भयंकर मोर के रूप में। उफ, बहुत बुरी तरह से फंस गया हूँ मैं। एक तरफ़ तेज़ी से मेरी तरफ़ लुढ़कता गोला, दूसरी तरफ़ वह भयंकर मोर, ऊपर से ये बीन के जादुई स्वरूप जो मेरे कदमों को रुकने का मौका ही नहीं दे रहे। क्या इस तरह थिरकते हुए मैं बच पाऊँगा इन मौतों से? हाँ, अगर मैं अपने थिरकते हुए पांव और बीन के स्वर में घूमते अपने मस्तिष्क को थोड़ा कंट्रोल कर सकूँ तो मैं ना सिर्फ़ इस मुसीबत से बच सकता हूँ, बल्कि इन्हें खत्म भी कर सकता हूँ। लेकिन इसके लिए मुझे उस बड़े गोले का एकदम मेरे पास पहुँचने का इंतज़ार करना होगा। और फिर जैसे ही वह गोला nagraj के नज़दीक पहुँचा, वैसे ही सर्कल के किसी कुशल खिलाड़ी की भांति nagraj उछलकर उस गोले पर सवार हुआ और अपने नाचते कदमों की वजह से ही इस गोले से से ही नहीं बच रहा था nagraj, बल्कि लेकिन अब ये मेरे नाचते कदम इस लड़कते गोले पर मेरा संतुलन बनाए रखने में बड़े सहायक सिद्ध हो रहे हैं। एक पल बाद ही दो खतरनाक मुसीबतों का एक साथ अंत हुआ। जल्द ही बीन पर ऐसे अन्य वाद्य यंत्रों से मधुर स्वर तब ही निकलते हैं जब उसमें मौजूद छिद्रों को हवा का संचार होता हो। अब रही बीनों वाली तीसरी मुसीबत, वह भी कम खतरनाक साबित नहीं होगी अगर मैंने इसे जल्दी छुटकारा नहीं पाया, लेकिन इससे छुटकारा पाने के लिए कोई हल तो ढूंढना ही होगा। सोच में डूब गया बीनों के स्वर से थिरकता nagraj.
जल्द ही बीन पर बीन या ऐसे अन्य वाद्य यंत्रों में मधुर स्वर तब ही निकलते हैं जब उनसे मौजूद छिद्र, छिद्रों से हवा का संचार होता है। और हवा का संचार करने वाले इन छिद्रों को अपने नाग सैनिकों की मदद से बंद करके इन बीनों के स्वरों को उन्हीं के गलों के घोट देना मेरे लिए मुसीबत मुश्किल काम नहीं है। सभी बीनों को बेकार कर देने में nagraj को ज़्यादा देर नहीं लगी। इसी के साथ ही एकदम अनोखा है यह तिलिस्म, और उससे भी ज़्यादा अनोखे हैं इस तिलिस्म को बनाने वाले, जिन्होंने अपनी विद्या से यह अंदाज़ा पहले ही लगा लिया था कि इस तिलिस्म को तोड़ने वाला नाग शक्तियों का स्वामी होगा। सोचते सोचते nagraj आगे बढ़ गया और जल्द ही पहुँच गया था उस स्थान पर। सामने बहुत से रंग बिरंगे झरने हैं जो ऊपर से कहीं से गिर रहे होंगे। कहीं ये मेरे आगे बढ़ने के रास्ते में किसी तरह की बाधा ना बन जाए। अच्छा है, इन रंग बिरंगे सरबती झरनों में नहाते हुए निकलने से मेरे शरीर पर चिपकी धूल भी साफ़ हो गई। nagraj आराम से कई झरने पार करता हुआ चला गया। और जब वह ठिठका, पिछले कई झरनों को मैं आराम से पार करता चला गया, लेकिन मुझे कोई गड़बड़ लग रही है, क्योंकि हर झरने से निकलने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं लगातार कमज़ोर होता जा रहा हूँ। मुझे लग रहा है कि मेरा शरीर धीरे धीरे गलता जा रहा है। अब आगे बढ़ने से पहले सोचना होगा कि ये सब क्यों हो रहा है और कैसे हो रहा है। समझना होगा कि ये सारा चक्कर क्या है। चक्कर जब nagraj की समझ में आया तो उसकी सारी इंद्रियाँ सावधान होती चली गईं। एक खतरनाक विचार मेरे मस्तिष्क में घुमड़ रहा है, लेकिन यह विचार कहाँ तक सही है इसे परखने के लिए मुझे किसी सांप के स्ट्रक्चर का मुआना मुआना करना होगा। तुरंत ही nagraj के मस्तिष्क में उभर गई किसी बड़े सांप की शरीर की संरचना। जहर ग्रंथि, फेफड़े, दिल, तिलिस्म में प्रवेश मैंने सांप के मुँह से किया, फिर जहर ग्रंथियों की जगह जहर का तालाब मिला। फिर जहाँ सांप की आँखें होनी चाहिए वहाँ पर मैंने नेवले ने मुझ पर आँखों से निकलती किरणों द्वारा हमला किया। आँख के स्थान से थोड़ा से नीचे गला होता है, जहाँ पर बाज ने मुझे निगल लिया। जहाँ दिल और धड़कनें होती हैं वहाँ पर बीनों के स्वर ने मुझे नाचने पर मजबूर कर दिया। और अब आप पहुँचा हूँ मैं nagraj सांप के पेट में, जहाँ पर पाचन क्रिया होती है, और ये पाचन क्रिया होती है विभिन्न अम्लों और एग्जामे को द्वारा। ये झरने उसी अम्ल और एग्जामे को झरने हैं और ये मुझे पचा रहे हैं, इसलिए मेरा शरीर गलता जा रहा है। अगर मैं इन झरनों में ओह भीगता हुआ थोड़ा सा आगे बढ़ूं तो मैं बुरी तरह से पच जाऊँगा। ओह, एका एक बड़े बड़े जीवाणु कहाँ से आ गए और ये मुझ पर हमला क्यों कर रहे हैं? इनकी तादाद भी बहुत ज़्यादा है, परंतु आखिर ये है क्या? समझ गया, ये जीवाणु आंतों में रहने वाले परजीवी जीवाणु अमीबा, पैरामीशियम और हाइड्रा है और ये मुझे अपना भोजन समझकर मुझसे चिपटे जा रहे हैं, पर ये मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे। इनके लिए हमले के पीछे भी कोई राज जरूर होगा। हाँ, ये आंतों में रहने वाले परजीवी जीवाणु हैं। इन पर पेट में अल्म और एग्जाम का असर नहीं करता। ये मेरे शरीर को अम्लों और एग्जामे को झरने से बचाने के लिए कवच का काम करेंगे। nagraj ने झरनों से भरा तिलिस्म पार करना शुरू कर दिया। तिलिस्म के उस हिस्से को पार करते ही जीवाणु अपने आप गायब हो गए। मैंने इस अद्भुत घटना को अपनी आंखों से ना देखा होता तो इन पर कभी सच ना मानता। तो गाइस, ये थी NAGPASHA की कॉमिक्स का फर्स्ट पार्ट। इसके सेकंड पार्ट में हम जल्दी ही मिलेंगे। तो गाइस, अगर ये कॉमिक्स आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो, इस चैनल, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का घंटा प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको आगे आने वाली कॉमिक्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्द ही मिलते हैं NAGPASHA के सेकंड पार्ट में। Thank you.